हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome to all of you, welcome to Rhombus Education. अभी तक हमने फाइव लेक्चर्स कंप्लीट कर लिए हैं परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन के। अब हम लेक्चर नंबर सिक्स स्टार्ट करने जा रहे हैं। लास्ट लेक्चर में हमने क्वेश्चन नंबर एटी तक कर लिए थे, फिर भी उसमें कोई क्वेश्चन में डाउट हो तो आप हमसे हमें इन्फॉर्म करके डिस्कस कर सकते हैं। और after that we are going to start lecture number six permutation and combination. इसमें कुछ क्वेश्चन हमारी शीट में अभी ऐसे हैं जो हमने क्या करना है, सर्कुलर परम्यूटेशन के हैं, उन्हें देखना है। तो इसमें अभी 11 क्वेश्चंस ऐसे हैं जो सर्कुलर परम्यूटेशन के हैं और उसके बाद में कॉम्बिनेशन आ जाएगा आपकी शीट में। तो इन 11 क्वेश्चंस को हम आने वाले किसी एक लेक्चर में डिस्कस कर लेंगे। मैं अभी साथ में इसको नोट कर लेता हूँ कि अभी अपने को सर्कुलर परम्यूटेशन जो है उसके क्वेश्चन करने हैं, क्वेश्चंस ऑफ सर्कुलर परम्यूटेशन। क्योंकि नया लेक्चर है तो हम इसके कॉम्बिनेशन से स्टार्ट करें तो आपको मतलब प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो कॉम्बिनेशन जो है उसको हम पहले समझते हैं, क्योंकि अभी तक हमने कॉम्बिनेशन का कॉन्सेप्ट नहीं समझा है। तो पहले आज के लेक्चर में कॉम्बिनेशन का कॉन्सेप्ट समझेंगे, फिर आगे वाले लेक्चर्स में इसके क्वेश्चंस करेंगे। So the heading of lecture six is combination. इसमें मैं आपको थोड़ा सा परम्यूटेशन भी बता दूंगा कि अभी कैसे कॉम्बिनेशन जो है हेल्प करता है परम्यूटेशन के अंदर। वैसे मेरे अकॉर्डिंग तो मतलब कॉम्बिनेशन पहले पढ़ाया जाना चाहिए, पर हमारा एजुकेशन सिस्टम ऐसा है जिसमें परम्यूटेशन पहले पढ़ाते हैं, कॉम्बिनेशन बाद में पढ़ाते हैं। ठीक है, दोनों ही सिंपल हैं। पहले कॉम्बिनेशन परफॉर्म होता है किसी भी एक्टिविटी में and after that permutation perform होता है। इसको समझने के लिए हम एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे ये एक बड़ा सर्किल है और इस बड़े सर्किल में आपके एन ऑब्जेक्ट्स हैं, इसको हम बोलेंगे टोटल ऑब्जेक्ट्स। और इन टोटल ऑब्जेक्ट्स में से हमें कुछ ऑब्जेक्ट्स को, सम ऑब्जेक्ट्स, सम हो सकते हैं और सारे के सारे हो सकते हैं, और ऑल ऑब्जेक्ट्स सारे हो सकते हैं। अगर सम ऑब्जेक्ट्स ले रहे हैं हम, if we are taking some objects, तो उस केस में तो जो एन है वो आर से बड़ा होगा, और if we are taking all objects then n की वैल्यू are के इक्वल हो जाएगी। और कंबाइंड फॉर्म में हम रूल बना देते हैं n is greater than equals to r। तो हमने कहा कि भाई n में से r objects को ले रहे हैं, ले रहे हैं मतलब कैसे ले रहे हैं, ले रहे हैं मतलब हम क्या कर रहे हैं, सेलेक्ट कर रहे हैं। और सेलेक्ट का एक और वर्ड भी आपको एग्जाम में मिल सकता है, that is elect. एक और वर्ड मिल सकता है आपको, that is choose, choose करना, है ना। तो जहां पर बात सिर्फ सिलेक्शन की होती है वहां पर कॉम्बिनेशन परफॉर्म होता है। मतलब इस एक्टिविटी में यहां से लेकर के और जो यहां तक है ये जो एक्शन परफॉर्म हुआ है that action is known as combination. ये आपका कॉम्बिनेशन है। जैसे फॉर एग्जांपल लाइक हमने n की वैल्यू ले लेते हैं हम 10, n equals to 10, और r की वैल्यू जो है वो हमने ले ली 4, ठीक है, 4 ऑब्जेक्ट्स हमने ले लिए। और अगर इन 4 ऑब्जेक्ट्स को, these 4 objects, objects are going to be arranged और रीअरेंज, अगर इनको हम अरेंज करें या रीअरेंज करें, in that case this is known as, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो प्रोसेस है इसे हम बोलते हैं परम्यूटेशन। तो बच्चों जो हमने परम्यूटेशन अभी तक पढ़ा 5 लेक्चर्स के अंदर, इसमें क्वेश्चंस भी हमने करे, इसमें कॉम्बिनेशन जो है वो ऑलरेडी परफॉर्म हो चुका होता है। मतलब हम कह सकते हैं कि permutation is the next step of the combination, ठीक है। मतलब पहले सिलेक्शन होता है और फिर अरेंजमेंट होती है। अब बात करते हैं सिलेक्शन की, मतलब मेन जो हमें बात करनी है that is selection, वो बात करनी है हमें सिलेक्शन की। तो जहाँ पर बात सिलेक्शन की होती है बेटा, वहाँ पर ऑर्डर की कोई इंपॉर्टेंस नहीं होती जब तक कि हमें रिक्वायर्ड ना हो। क्या बोला मैंने? जैसे किसी जॉब इंटरव्यू के लिए 10 लोग आए और उस जॉब इंटरव्यू से 4 लोगों को हमें सेलेक्ट करना था, मतलब वैकेंसीज थी 4 लोगों की, लेकिन इंटरव्यू देने आ गए 10 लोग। अब एक बंदे का सिलेक्शन हो गया, दूसरे का हो गया, तीसरे का हो गया, फोर्थ का जैसे सिलेक्शन हुआ वो बंदा जोर जोर से सिलेक्शन कमेटी पर चिल्लाने लग गया, बोला आपको पता नहीं मेरे में कितना टैलेंट है, आपने मुझे 3 घंटे से वेट करवा के रखा, मेरे से पहले 3 लोगों को सेलेक्ट कर लिया, मेरा सिलेक्शन सबसे पहले ऑर्डर पर क्यों नहीं किया, मुझे सबसे पहले सेलेक्ट क्यों नहीं किया, बताओ। क्या ऐसा कभी प्रैक्टिकली होता है?
दूसरा केस, हम किसी पार्टी में गए, वहाँ पर हमें चार दोस्त मिल गए, हमने वन बाय वन करके सबसे हैंडशेक किया। जब हाथ मिला रहे थे तो जो जिससे सबसे लास्ट में हाथ मिलाया या जिसे तीसरे नंबर पर हाथ मिलाया वो नाराज हो गया। वो क्यों नाराज हो गया? कि अभी मुझसे सबसे पहले हाथ क्यों नहीं मिलाया, है ना। हाँ, कुछ वैसे कुछ लोग मतलब दोस्तों में ऐसा हो जाता है, पर जनरली ऐसा नहीं होता ना, कोई नाराज थोड़ी होता है। या हमने किसी को इनवाइट करा, मेरे दोस्त हैं कुछ और मैंने उनको इनवाइट किया, मैं वन बाय वन सभी को फ़ोन कॉल कर रहा हूँ, मेरे ट्वेंटी फ्रेंड्स हैं और मैंने उनको कॉल करा, मैंने कहा यार आज मेरा बर्थडे है और मैं बर्थडे की ट्रीट दे रहा हूँ, आप लोग मेरे घर पर आ जाना, आज का डिनर हम लोग साथ में करेंगे। तो एक दोस्त ने मुझसे पूछा, कहता सौरभ बता मेरे से पहले कितने लोगों को तुमने कॉल किया? मैंने कहा लगभग अराउंड सेवन एट पीपल्स को, सेवन एट फ्रेंड्स को। तो then he said ऐसा कैसे, मुझे सबसे पहले इनवाइट क्यों नहीं किया? क्या उसका एक क्वेश्चन होना चाहिए? बिल्कुल नहीं होना चाहिए। मेन मैटर तो ये करता है ना कि मैंने हाथ मिलाया नहीं मिलाया, मैंने इनवाइट किया नहीं किया, मैंने जॉब में सिलेक्शन दिया नहीं दिया। जब बात सिलेक्शन की होती है वहां पर ऑर्डर की इंपॉर्टेंस होती ही नहीं है। तो अब मैं उस पहले लेक्चर का आंसर देने जा रहा हूं जब मैंने बोला था बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये कंफ्यूजन होता है कि हमें कहाँ पर सिलेक्शन परफॉर्म करना है, मतलब कहाँ पर कॉम्बिनेशन परफॉर्म करना है और कहाँ पर परम्यूटेशन परफॉर्म करना है। तो जहाँ पर हमें वर्ड्स बनाने होंगे, जहाँ पर हमें नंबर्स बनाने होंगे, जहाँ पर हमें अरेंजमेंट्स करनी होंगी, वहाँ पर परम्यूटेशन है। बिल्कुल सिंपल है, कहीं उलझने वाली बात नहीं है। और जहाँ पर हमें सिर्फ और सिर्फ सिलेक्शन परफॉर्म करना है, in such case we will apply concept of combination. तो कॉम्बिनेशन जनरली कहाँ होता है, तो मैं आपको बताऊं, जैसे आप किसी से हैंडशेक करते हैं, कहीं शॉपिंग का क्वेश्चन आ गया पेपर में, आप शॉपिंग करने गए, आपको सेलेक्ट करना है, वहाँ पर आपके पास में सामने चार टी शर्ट्स हैं, आपको एक टी शर्ट आपने परचेज करनी है। कोई डोनेशन दे रहे हैं आप, आपके पॉकेट में चार नोट हैं, कोई भिखारी आपके पास में आ गया, कोई बैगर आ गया, कोई ज़रूरतमंद आ गया, तो अब आप डिसाइड करोगे कि उन चार नोट में से आप कौन सा नोट दोगे उसे, पाँच रुपये वाला, दस वाला, बीस वाला, पचास वाला, कौन सा नोट आप डोनेट करने जा रहे हैं। ठीक है, कोई शेप बनानी हो, ये शेप फॉर्मेशन के फॉर्मूलाज और ये हम बाद में जानेंगे, मैं सिर्फ अभी बता रहा हूँ कि किन क्वेश्चंस में आपका कॉम्बिनेशन अप्लाई होता है। कोई टीम का फॉर्मेशन करना हो या कोई कमेटी, कोई ग्रुप बनाना हो, तो ये जनरली वो केसेज हैं जहां पर आपका कॉम्बिनेशन अप्लाई होता है। समझे आप इस बात को? कॉम्बिनेशन जो है वो इन्हीं केसेस में अप्लाई होता है। तो जो कॉम्बिनेशन होता है that is denoted by N C R, combination.
is denoted by N C R. मतलब आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, एन में से आर को हम क्या करने जा रहे हैं, चूज करने जा रहे हैं। सी बोले तो चूज करना। और जो परम्यूटेशन होता है वो होता है एन पी आर। और यहाँ से यहाँ तक का जो प्रोसेस है, मतलब इस प्रोसेस में आपका क्या एक्स्ट्रा ऐड हो रहा है, तो इस प्रोसेस में हमारा जो एक्स्ट्रा ऐड हो रहा है वो क्या है, अरेंजमेंट, रीअरेंजमेंट, रीअरेंज। और रीअरेंज के लिए मैथमेटिक्स में क्या सिंबल आता है, फैक्टोरियल, है ना। Factorial of what, factorial of R, यही तो होता है। मतलब हम आर फैक्टोरियल से क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। तो हम एज अ कंक्लूजन कह सकते हैं कि एनसीआर के अंदर जब जिन आर ऑब्जेक्ट्स को हमने सेलेक्ट करा है उनको अगर रीअरेंज कर दें then we will get N P R. और सिंपली हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि N P R is divided by N C R, then it is equals to R factorial. ये भी कहीं ना कहीं हमारा आगे जा कर के काम आ जाएगा, ये वाली बात, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है जो हमने ध्यान में रखनी है, ठीक है। और सेकंड थिंग ये वाली कि भाई एनसीआर, मतलब बात तो दोनों सेम ही है, मतलब मैंने क्या किया, आर से जो मल्टीप्लाई करा था उधर ले गया तो वो डिवाइड में चला गया, ठीक है, एनसीआर डिवाइड में आ गया एनपीआर के। तो ये दो बातें हमें ध्यान में रखनी है, क्लियर। तो आप इसे नोट कर लेंगे। अब आगे नेक्स्ट में चलते हैं। हम्म। अब इसके कुछ बेसिक जो फॉर्मूला हम कह दें, बेसिक टाइप अगर हम कह दें तो वो क्या है, आपको कुछ कैलकुलेशन वाइज भी ध्यान में रखना है। जैसे हम कहें फोर पी टू, तो परम्यूटेशन में इसको हम क्या लिखेंगे, four factorial upon four minus two factorial, ऐसे लिखेंगे, क्योंकि एनपीआर का जो फॉर्मूला रहता है वो क्या रहता है, N factorial upon N minus R factorial, ये रहता है। एक बात। सेकंड, अभी अभी हमने पढ़ा कि एनसीआर को आर फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई करें then we will get NPR.
तो इसी से अगर हम एनसीआर का फॉर्मूला बनाना चाहें तो क्या बनेगा, NPR divided by R factorial. NPR का फॉर्मूला अगर हम यहाँ से उठा लें तो आ जाएगा n factorial upon n minus r factorial. और ये जो आर फैक्टोरियल था एक्स्ट्रा जो ऐड हुआ है इसको हम यहाँ पर डिवाइड में लगा दें सेम एनपीआर के, तो ये आर फैक्टोरियल। तो ये जो फॉर्मूला हमारा निकल करके आया, ये फॉर्मूला किसका आ गया हमारे पास में, एनसीआर का। तो अगर हम अभी-अभी जो हमने पढ़ा इसको देखें तो ये अगर बात देखें हम तो एनपीआर और एनसीआर में आर फैक्टोरियल का ही तो फर्क है। तो एनपीआर में अगर इस आर फैक्टोरियल का डिवाइड दे दें तो एनसीआर और उधर ले जाएं तो ये फॉर्मूला बन जाएगा यहाँ से, है ना। कैसे भी हम समझ सकते हैं, मतलब ये फॉर्मूला हमारा ये होता है, ठीक है। तो अगर इसी में फोर सी टू होता then क्या होता, four factorial, four minus two factorial. बेटा यहाँ तक तो आपका परम्यूटेशन परफॉर्म हुआ, और अगर टू फैक्टोरियल एक्स्ट्रा आ जाए तो वो यही येलो वाला जो अपन इस स्क्रीन पर हाईलाइट हो रहा है कि ये जो आर फैक्टोरियल है इसका एक्स्ट्रा डिवाइड देना है हमने। तो मतलब एज ए कंक्लूजन क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि इसकी कैलकुलेशन तो इन शॉर्ट फोर इंटू थ्री होती है, ये हमें पता है। फोर पी टू की कैलकुलेशन क्या होती है, फोर इंटू थ्री। तो सिमिलरली फोर इंटू थ्री तो इसमें आना ही आना है, परम्यूटेशन तो परफॉर्म होना ही होना है, बस डिवाइड हो जाना है किसका, टू फैक्टोरियल का, यानी कि इस टू फैक्टोरियल, ये जो येलो मतलब कलर मैं बिल्कुल सेम, मतलब आपको स्क्रीन पे दिखाई देगा, कलर बड़ा सोच समझ करके यूज होता है यहाँ पर। तो टू फैक्टोरियल का मतलब एक्स्ट्रा आया, मतलब हम कह सकते हैं परम्यूटेशन तो परफॉर्म हुआ ही हुआ इन कॉम्बिनेशन, परम्यूटेशन तो परफॉर्म होगा ही होगा, will be performed but divided by r factorial also, ठीक है। आर फैक्टोरियल का हमें डिवाइड जरूर करना है, ठीक है। तो इसी के बेस पर अब हम कुछ कैलकुलेशन करने जा रहे हैं, मतलब कैसे फास्ट कैलकुलेशन हमें पेपर में ध्यान में रखनी है।
I am going to calculate nine C three. तो नाइन सी थ्री क्या होगा, नाइन एट सेवन, ये तो परम्यूटेशन हो गया, और इस थ्री का फैक्टोरियल तो three two one. Nine C six बताइए क्या होगा, nine eight seven, uh, six six five four divided by six five four three two one, ये परफॉर्म हो गया। ठीक है, तो अगर यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है तो कैंसिल कर लेंगे, सिक्स से सिक्स कैंसिल हुआ, फाइव से फाइव कैंसिल हुआ, फोर से फोर कैंसिल हुआ। Ultimately we got nine eight seven three two one. और, और, और एग्जांपल देखें, I am going to calculate, uh, seven, uh, C two, then it is seven six two one, और हमें फाइंड करना है seven C five, like seven six five four three divided by five four three two one. अब जो कैंसिल हो रहा है वो भी देख लेते हैं एक बार। अ, फाइव से फाइव कैंसिल हुआ, फोर से फोर हुआ, थ्री से थ्री हुआ, then we got seven into six two into one, ये आ गया। तो अब इस एग्जांपल में मैंने आपको दो चीजें सिखा दी, एक तो बेसिकली कैलकुलेट कैसे करना है, एंड द सेकंड थिंग जो एक बात मुझे नोटिस हो रही है, क्या बात नोटिस हो रही है, nine C three is giving the same result which is given by nine C six. मतलब दोनों से क्या भाई रिजल्ट आ रहा है अपना, सेम रिजल्ट आ रहा है। क्लियर। और इधर देखें तो सेवन सी टू है ना, ये कलर हमने ले लिया गलत, इसको भी हम चेंज कर लेते हैं। सेवन सी टू जो है वो सेम रिजल्ट दे रहा है जितना रिजल्ट सेवन सी फाइव से मिल रहा है। तो अगर कोई खास बात आपको नोटिस हो रही है तो देख के बताओ, सोचो क्या बात नोटिस हो रही है यहाँ पर। जो नोटिस होने वाली बात है वो इनके आर के अंदर है। एक रिलेशनशिप जो मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है वो है ये, ये थ्री और ये सिक्स, ठीक है, इधर टू और इधर फाइव, ठीक है, कुछ ज़्यादा ही डेकोरेशन हो गई तो हाँ ठीक है, दिख रहा है।
सेवन सी टू और इधर सेवन सी फाइव। तो seven C two, seven C five, तो बात क्या है? बात है यहाँ पर, बात है यहाँ पर, यहाँ पर क्या बात है कि अगर इन दोनों नंबर्स का हम टोटल करें, अगर इन दोनों नंबर्स का हम टोटल करें then we will get nine, तो हमें नाइन मिलेगा। अगर इन दोनों नंबर्स का टोटल करें then we will get seven, हमें सेवन मिलेगा। तो क्या हम ऐसा कह सकते हैं, जब जब व्हेनेवर, जब जब एन सी एक्स, यहाँ पे कोई नंबर एक्स है और एन सी वाई होगा, then x और वाई का सम एन के इक्वल होगा। इसका और इसका sum will generate this N, ये एन जनरेट करेगा। तो ये बात कहाँ काम आएगी? लाइक आपको क्वेश्चन पेपर में दिया हुआ है hundred C ninety eight, hundred C ninety eight, then अगर इसको कैलकुलेट करना पड़ गया तो मरना हो जाएगा अपना पेपर में। तो अगर किसी बच्चे को ये वाला जो एग्जांपल मैंने दिया था, if this example is in mind, अगर हमारे माइंड में है, then हमारी कैलकुलेशन जो है वो इससे आ जाएगी हंड्रेड सी टू से, मतलब आ गया ना रिजल्ट हंड्रेड सी टू। तो अगर इसी तरह से आ जाए hundred C nine nine seven, thousand C nine nine seven, तो उसका रिजल्ट क्या होगा, थाउजेंड सी थ्री, ठीक है। Nine nine five C nine nine one is equivalent to nine nine five C four. तो मैं ऐसा कह सकता हूं क्या, एन सी आर, मतलब फॉर्मूला देखो क्या बना, एन सी आर आ रही है is equals to N, N का तो एन ही आ रहा है यहां पर देखो सेम आ रहा है, नाइन नाइन फाइव ही आ रहा है, सी का सी भी सेम आ रहा है, सेम आ गया। लेकिन ये जो वैल्यू आ रही है ये कैसे आ रही है, ये वैल्यू कैसे आ रही है, जब हम नाइन नाइन फाइव में से नाइन नाइन वन को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा फोर। तो मतलब हम कह सकते हैं कि एन में से हमें क्या माइनस करना है, आर को। तो ये फॉर्मूला की दूसरी फॉर्म हो गई, मतलब ये फॉर्म हो गई एक, मतलब कुछ बच्चे, कुछ राइटर्स, कुछ टीचर्स इसको इस तरह से लिखते हैं, ऑन the other hand कुछ बच्चे इसको कैसे लिखते हैं, N C X equals to N C Y then X plus Y is equals to N, कुछ इस तरह से लिखते हैं। बात दोनों में ही सेम है। अल्टीमेट जो कंक्लूजन है वो ये है कि बड़ी कैलकुलेशन को अगर स्मॉल फॉर्म में कन्वर्ट करना हो then उस केस में हम इस फॉर्मूला को यूज करेंगे। आगे बात समझ में क्लियर? तो इसके बेसिस पर एक क्वेश्चन लेते हैं जो आपका पेपर में आ चुका है, and that question is 18 C R is equals to 18 C R plus 2, then find the value of the R. तो जैसे ही ये क्वेश्चन आया तो बच्चे के माइंड में क्लिक कर गया कि यहाँ पर 18 18 सेम है और यहाँ पर इक्वल्स टू का साइन है। ऐसा सर तभी होता है जब, मैंने पूछा क्या, जब इन दोनों का सम किसके इक्वल हो, 18, मतलब n के इक्वल हो, है ना। तो क्या होगा, क्या लिखेंगे हम सॉल्यूशन में, इसको सोल्व करते हैं तो सॉल्यूशन क्या होगा, इसका और इसका सम is equals to N, मतलब r plus r plus two, एक हमारा x है एक हमारा y है, दोनों का सम n के इक्वल होगा, n is 18, two r is equals to 16, मतलब 2 उधर जाके माइनस हो गया, r is equals to 8 and this is our answer. Clear? So this is rule number 1. Permutation में हम लिखेंगे टाइप और यहाँ पर हम लिखेंगे rule. So this is rule number 1. Clear? Let's move towards rule number 2. Rule number 2 क्या कहता है? रूल नंबर 2 में पहले मैं रूल लिखता हूं। रूल क्या कहता है? एन सी आर सिंपल है plus N C R minus one, ठीक है। मतलब रूल नंबर 2 एक स्पेशल केस है जो इसी में अप्लाई हो सकता है, इसी में, किसी में, किसमें, जब इस आर और इस आर में, इस फिगर में दोनों में कितने का डिफरेंस हो, यहां से यहां आए, कब हो, क्या डिफरेंस होगा इन दोनों में, 1 का डिफरेंस हो। ये रूल तभी अप्लाई होगा जब आर में कितने का डिफरेंस हो, 1 का डिफरेंस हो। क्लियर? मैंने इतने बड़े बड़े अक्षरों में लिख दिया, अब तो याद रख लेना, भूलना मत।
सर हम तो छोटे वाली बात भी नहीं भूलते, ठीक बात है। अब आगे देखें कि इसका रिजल्ट क्या होगा। इसका रिजल्ट होगा n plus one. अच्छा ये करना है, मतलब जो भी यहाँ पर n दिया हो उसको यहाँ पर लाते टाइम पर क्या कर देना है, प्लस वन, प्लस वन कर देना है, ठीक है। C और इन दोनों में से जो भी बड़ी वैल्यू हो, बिगर वाली, अब तो नेचुरल सी बात है, इसमें कहने वाली क्या बात है, r और r minus one में बड़ी वैल्यू किसकी होगी, बड़ी वैल्यू r की होगी। हो गया क्लियर? चलिए तो अब हम इसका लेते हैं एग्जाम्पल, और एग्जाम्पल में मैं मोस्टली प्रीवियस ईयर्स में जो क्वेश्चन आए हुए होते हैं अलग-अलग डिफरेंट एग्जाम्स में, मैं वही प्रीफर करता हूँ। Twelve C four plus two times of, uh, twelve C five plus twelve C six, ठीक है, ये इसका अल्टीमेट सॉल्यूशन क्या होगा? तो as a result we can apply rule number two as it is twelve C four, same लिख दिया, टू टाइम्स ऑफ twelve C five है तो दो बार लिख दिया इसको, twelve C five plus twelve C five twice है, प्लस ट्वेल्व सी सिक्स, ठीक है, ये दो बार लिख दिया इसको मैंने। अब अगर यहाँ पर रूल नंबर टू अप्लाई करें तो ये फोर है बच्चों और ये फाइव है, क्या इसमें वन का डिफरेंस है? बिल्कुल है। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा थर्टीन सी फाइव, ट्वेल्व में तो वन ऐड हो गया, प्लस वन हो गया, और फोर एंड फाइव में से जो भी बड़ा था वो आ जाएगा, वन का डिफरेंस होना चाहिए बस इस रूल को अप्लाई करने के लिए। इसमें बड़ी वैल्यू कौन है, सिक्स, तो इस बार कौन क्या आ जाएगा, थर्टीन सी सिक्स। अगेन क्या यहाँ पर रूल अप्लाई हो रहा है फिर से? यस सर हो रहा है। तो क्या हो जाएगा, वन का डिफरेंस है तो आंसर आ जाएगा fourteen C six. This is our final answer. तो क्वेश्चन पेपर में पूछा हुआ क्या था? क्वेश्चन पेपर में यहाँ पे क्वेश्चन मार्क नहीं था, क्वेश्चन पेपर में यहाँ पे क्वेश्चन मार्क था फोर्टीन सी what, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क था, और ऑप्शंस जो हैं वो दिए हुए थे सेवन एट नाइन and D is none of these. So now tell me which of these option is correct. तो अब यहाँ पर हमने देखा, तो हमने देखा कि इस क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर आ रहा है सिक्स, तो यहाँ पर तो सिक्स है ही नहीं। अकॉर्डिंग टू दिस क्या होना चाहिए था? None. But the correct is fourteen C six is also equals to fourteen C eight. यहाँ पर कौन सा रूल हुआ? रूल नंबर वन, ये rule number one. So correct answer is eight. तो इस तरह से क्वेश्चन दिया हुआ था जिसमें उसने रूल नंबर वन और रूल नंबर टू दोनों की एक साथ प्रैक्टिस करवा ली। हो गया क्लियर? हाँ जी, हो गया भाई। अब हम आगे चलें रूल नंबर थ्री की ओर। Rule three. So rule three क्या कहता है? रूल थ्री कहता है at least one, at least one selection, या हम बोल सकते हैं वन और मोर सिलेक्शन, अगर कहीं ऐसा हो। जैसे इसको समझें हम, एक दिन की बात है, एक, अ, कपल, हस्बैंड और वाइफ, है ना, तुम समझ जाओ भावनाओं को। एक दिन की बात है, एक हस्बैंड और वाइफ एक शोरूम में गए। कैसे शोरूम में गए? इलेक्ट्रॉनिक्स का शोरूम था भाई, और उस इलेक्ट्रॉनिक्स के शोरूम में क्या-क्या चीज़ें मिलती है? उस इलेक्ट्रॉनिक्स के शोरूम में मिलता है टीवी, और क्या मिलता है जी? और मिलता है फ्रीज, और क्या मिलता है? और मिलता है एयर कंडीशन, और क्या मिलता है? और मिलता है वॉशिंग मशीन। ठीक है, TV, fridge, air condition और वॉशिंग मशीन। अब हस्बैंड अपनी वाइफ को लेकर के गया है शोरूम में, तो नेचुरल सी बात है कुछ ना कुछ तो जरूर खरीदा जाएगा, खाली हाथ तो नहीं आएंगे, मतलब जरूर खरीदा जाएगा। इसका मतलब क्या है कि कम से कम एक आइटम तो घर में जरूर आएगा, है ना। और पॉसिबिलिटी है कि एक से ज्यादा भी आ जाए, तो एटलीस्ट वन का मीनिंग यही होता है कि कम से कम एक, और दूसरी तरफ हम कह सकते हैं एक या एक से ज्यादा, दोनों का मीनिंग जो है वो सेम ही है। तो अगर कोई एक, चारों में से कोई एक ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हुआ, इन सच केस हम लिखेंगे फोर सी वन। और अब यहां पर मैं एक बात जो मैंने अभी तक नहीं बताई और पूरी मैथमेटिक्स में काम आने वाली है वो ये, जहां पर भी और वर्ड होगा वहां पर हमेशा आएगा प्लस, और जहां पर भी एंड वर्ड होगा पूरी मैथमेटिक्स में वहां पर आएगा मल्टीप्लाई। और इसको तुमने क्या कर लेना है, इसको तुमने कर लेना है याद, ये तुम्हारी प्राइमरी ड्यूटी है, ठीक है, ये याद तो होना ही चाहिए। हो गया याद? चलो, तो फोर सी वन, चार में से एक ऑब्जेक्ट घर में आ गया, और चार में से कोई दो आ जाए, और चार में से कोई तीन आ जाए, और चार में से कोई चार आ जाए। और, और के लिए क्या आता है प्लस, तो four C one plus four C two plus four C three plus four C four. अब इसका आंसर आएगा फिफ्टीन। ऐसे कैसे, क्या मैं घर से याद करके आया था जो मैंने यहाँ पे फिफ्टीन लिख दिया? नहीं, मुझे रूल नंबर थ्री आता है इसलिए मैंने फिफ्टीन लिख दिया। तो रूल नंबर थ्री क्या कहता है, अगर ऐसा हो तो इसका आंसर डायरेक्ट होता है टू की पावर फोर माइनस वन। तो अगर सर यहां पर फोर के प्लेस पर एट ऑब्जेक्ट्स होते तो आप क्या टू की पावर एट माइनस वन लिखते? हाँ, मैं ऐसा लिखता। क्या माइनस वन इसलिए है कि यहां पे वन है, यहां पे टू होता तो एटलीस्ट टू होता तो नहीं, जितना बताएं उतना ही पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि अधूरा नॉलेज जो है वो नुकसान करता है, इसलिए अब ज्यादा नहीं। तो एट ऑब्जेक्ट्स होगा तो एट, एटीन होगा तो एटीन, ठीक है, नाइन वन एट हुआ तो नाइन वन एट। अब नाइन वन एट क्यों, ऐसे आगे नाइन लिख दिया मैंने। तो अगर एन ऑब्जेक्ट्स होते हैं, अगर मैं कहूं out of n objects, total n objects हैं, तो फॉर्मूला क्या रहेगा? तो फॉर्मूला रहेगा टू की power n minus one, two की power n minus one. Now the question is ये आया कैसे? देखो ये आया कैसे ये मैटर नहीं करता, मैटर ये है कि हमारे सिलेबस में वो चैप्टर या वो कॉन्सेप्ट नहीं है जिससे फॉर्मूला बना है, उसका नाम है बाइनोमियल थ्योरम।
अभी के लिए नहीं है फिलहाल। तो बाइनोमियल थ्योरम जो है वो नहीं है। तो बाइनोमियल थ्योरम में एक रूल आता है N C zero plus N C one plus N C two dash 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 plus N C N is equals to two की पावर एन। एन सी जीरो की जो वैल्यू है वो वन होती है। तो अगर हमें एन सी वन से लेकर के एन सी एन तक की वैल्यू निकालनी है और तो इस वन को हम यहाँ से काट करके दूसरी तरफ ले जाएं तो माइनस हो जाएगा। ये यहाँ से आया। मैंने सिर्फ कुछ बच्चे जो मैथमेटिक्स बैकग्राउंड के होते हैं उनके लिए मैंने ये बात बताई है। अननेसेसरी दिमाग पर लोड लेने वाला कुछ भी नहीं है, दिमाग ना लगाएं। जितना मैंने बताया है उतना अगर हो जाए तो बहुत ही बढ़िया है। ठीक है, तो मैं इसको मिटा भी देता हूँ। तो इसको मैंने इरेज कर दिया। सो कंक्लूजन क्या आया? Conclusion is N C one plus N C two plus N C three plus N C N is two raise to power n minus one. पूरे में से माइनस करना है वन। ये हमारा रूल नंबर थ्री हो गया। ठीक है, इसका क्वेश्चन भी है, जैसे I have eight friends, मैं एग्जैक्टली वो क्वेश्चन बोल रहा हूँ जो अपनी शीट में है। I have eight friends और मुझे कम से कम एक दोस्त को बुलाना है। बिना एक दोस्त को बुलाए पता कैसे चलेगा, मार्केट में मैसेज कैसे जाएगा आज मेरा बर्थडे। ठीक है, और मैक्सिमम कितनों को बुला सकता हूं मैं? एट को। तो हो सकता है किसी एक को कॉल करूं। If I am having eight friends, maybe दो को कॉल करूं, और चलते चलते मैक्सिमम कितनों कर सकता हूं? एट को। So finally answer would be two raise to power eight minus one. This is a answer. Clear है? हो गया type three. And now we are moving to the next rule, rule number four. Rule four ऐसे कोई रूल है नहीं, लेकिन हमें ध्यान रखना चाहिए एन सी जीरो की वैल्यू वन होती है। आई कैसे फॉर्मूला में अप्लाई कर लेना, फॉर्मूला लगाओगे तो आंसर आ जाएगा। N C one is N, N C N is also one. यहाँ पर जो है इन दोनों में रूल टू लग रहा है, वैसे नॉलेज के लिए बताया है। और इन दोनों में भी अगर रूल टू लगाएं तो हम ऐसा कह सकते हैं N C N minus one is N. ठीक है, रूल टू से सेम रिजल्ट जनरेट होता है। हाँ जी, तो रूल नंबर फोर तो हमने कर लिया। अब इसके बाद में रूल नंबर फाइव आता है शेप फॉर्मेशन, वो हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। अभी हम सर्कुलर परम्यूटेशन के जो पेंडिंग हमारे क्वेश्चंस हैं, टेन इलेवन क्वेश्चंस हैं अराउंड, वो कर लेते हैं। सर्कुलर तो याद है, फॉर्मूला याद है? कोई बात नहीं, अगर नहीं है तो लेक्चर को पॉज करें, जो शीट है वो नोट्स हैं वो निकालें और फिर क्वेश्चन देखें। ठीक है, सर्कुलर के क्वेश्चन मैं तो कहता हूँ इसी में करवा देते हैं यार, शीट पर ही। हम्म, सिंपल सिंपल से तो क्वेश्चन है। The number of ways in which seven girls form a ring, तो सर्कुलर के लिए फॉर्मूला होता है factorial of N minus one, so factorial of seven minus one, it is six factorial. Six factorial क्या होता है? Seven twenty. Question number two, the number of ways in which seven boys sit in a round table so that two particular boys may sit together. मतलब ये जो है सिट टुगेदर, वो जरा हम देख लेते हैं क्या है। इसका फॉर्मूला है हमारे पास में n minus x का फैक्टोरियल इंटू एक्स फैक्टोरियल, अगर एनी ऑर्डर की बात हो तो। So n is seven minus x is two, ये टू दिया हुआ, into two factorial, so five factorial into two factorial and answer is one twenty into two, two forty. Clear है? वैसे हिसाब से तुम लोग मेरे स्टूडेंट हो, मुझे ये क्वेश्चन करवाने नहीं चाहिए तुम्हें, मतलब इतनी प्रैक्टिस होनी चाहिए कॉन्सेप्ट्स की कि क्वेश्चन देखते ही समझ में आ जाए कि क्या हो रहा है, तभी तो रैंक्स आएंगी। ठीक है बच्चों, इसको हटाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है different jewels can be set to form necklace. Necklace का फॉर्मूला क्या था? एन माइनस वन का फैक्टोरियल अपॉन टू, तो फिफ्टी माइनस वन का फैक्टोरियल अपॉन में two, your answer is option B. Five persons are sitting in a round table such a way tallest person is always on the right side of the shortest. बेटा टॉलेस्ट भी एक होता है, शॉर्टेस्ट भी एक होता है। टोटल लोग हो गए पाँच, जिसमें से बात कर रहा है दो लोगों की, और पर्टिकुलर ऑर्डर है, स्पेसिफिक ऑर्डर है। पर्टिकुलर वर्ड से तो आप हो सकता है परेशान हो जाओ, स्पेसिफिक ऑर्डर है।
स्पेसिफिक ऑर्डर, तो स्पेसिफिक ऑर्डर का जो फॉर्मूला है बच्चों वो क्या होता है, एन माइनस एक्स, है ना। राइट टाइम पे राइट फॉर्मूला अपनाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा। फाइव माइनस टू का factorial, factorial three, your answer is six. Question number five, how many ways that eight members including president, एक तो प्रेसिडेंट हो गया भाई, एक वाइस प्रेसिडेंट हो गया, कैन बी अरेंज्ड, एक वाइस प्रेसिडेंट हो गया। Round table vice president do not come together, एक साथ नहीं आने चाहिए, not come together. N minus one minus minus N minus x two factorial, दिखाई दे रहा है, N minus one minus N minus x two factorial नहीं, एक्स फैक्टोरियल, तो एक्स की वैल्यू टू है, वो तो फिर नेक्स्ट स्टेप में पुट होगी। तो ये क्या आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा एट माइनस वन का factorial minus eight minus two का फैक्टोरियल टू फैक्टोरियल, तो seven factorial minus six factorial into two factorial. Seven factorial की वैल्यू जो है वो है five zero four zero minus one four four zero, तो आंसर आ जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड। ठीक है बच्चों, ये हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव हो गया। तो ये जो क्वेश्चन है, जो रिमेनिंग फाइव सिक्स सिक्स question है, क्या मैं इनको आपके होमवर्क के लिए दे दूं? क्योंकि एक बार आप लोग ट्राई करेंगे तो I think वो एक बेटर ऑप्शन है, क्योंकि तभी मतलब आप क्वेश्चन आराम से सारा स्ट्रेस दे करके पढ़ेंगे अच्छे से। ठीक है, इनको क्वेश्चन को करते हैं, कोई डाउट आए तो आप मुझे इन्फॉर्म कर दीजिएगा, मैं नेक्स्ट क्लास में डाउट ले लूँगा। ठीक है, और अगर कोई बच्चा नेक्स्ट क्लास के बाद में इस क्लास को देखता है तो वो वैसे मतलब कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देगा या हमें व्हाट्सअप कर देगा। मैं फिर से अपना व्हाट्सअप नंबर आपको बता रहा हूँ। ठीक है, व्हाट्सअप नंबर हमारा जो भी है इन नोट्स में दिया हुआ है, आप इनसे ले लेंगे, यहाँ पे हमें फ़ोन कॉन्टैक्ट कर लेंगे इन नंबर्स पर। ठीक है, और हमारी जो साइट है Rhombus Education डॉट कॉम, आप वहाँ पर भी विजिट कर सकते हैं। तो तब तक के लिए बाय बाय, अच्छे से पढ़ाई करें, have a nice day, bye bye, take care बच्चों।